तो कैसे आप लोग दोस्तो आज मैं बता रहा हूँ कि धर्ती का स्वर्ग कहा जाने वाला रास अलहिक्मा जी हाँ दोस्तो ये एक मिस्र का शहर है जिसको UAE ने खरीद लिया है और UAE ने इसके लिए 35 अरब डॉलर की रिकम चुका या 35 अरब डॉलर होता कितना है तो ये लमस कर देशये तो पहले आप चैनल को सबस्क्राइब जरू कीजेगा अगर अगर पहले ही आपने सबस्क्राइब कर लिया थो वीडियो को लाइक जरू कीजिएगा तो चलिए देखते हैं कि ये आखे शेहर है कैसा ये देखिए ये बहुत खुबसूरा शेहर है दोस्तों और ये मिस्तर का शेहर है और ये बीच आइलेंड वाला शेहर है मल्लब की समुद्र के किनारे पर इस्तित एक शेहर है एजिप्ट का ये आप देख सकते हैं इसकी बहुत खुबसूरत और इस तरीके से इसका पैटर्न जो है वो बनाये गया है यह आप देख सकते हैं यह आप मैं कुछ फोटो दिखा रहा हूं तो आप देखिए कि इस Civics टरीके से इसको प्लैनिंग किया गया तो हम चलते हैं मैप की ओर, तो दोस्तो ये है रास الحित्मा, जी हहां दोस्तो इसकी बीऊटिफुल जो है आप देख सकते हैं किस तरीके से, इसकी फोटो बड़ी बड़ी फोटो जैं, ये आप देख सकते हैं, एकलम समुद्र के किनारे इस्तो है, अब ये जो है वो UAE में खर मुझगा दू कि दोस्तों यह है मिस्ट यानी कि इजिप्ट ठीक कि एजिप्ट है यह पूरा और इसके मैडिटेरियन सी जो मैडिटेरियन सी है उसके पास इस्ते आद मीडिक मेड़िटेरियन तहु यह कैसा है तो यह है रास अल्हिक्मा ठीक है तो यहां पर यह जो है लाविस्ता हिक्मा है ठीक है यह टिप अफ रास हिक्मा यह पूरा शहर है यह पूरा शहर है यहां से आप तक आप देख सकते हैं ठीक है तो यहां पर यह इसकी टिप है रास अल्हिक्मा की और जहां पर ट तो सिटी प्लैनिंग है, जो है वो इस साइड में है, आप देख सकते हैं लाविष्टा है कि यह सिटी प्लैनिंग है तो आपको यह वीडियो कैसी लगी कमेंट में जरू बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरू किजेगा, मिलते हैं अगली वीडियो में ऐसे ही मज़ सब्सक्राइब तब तक के लिए जय हिंद जय वारत